Hello everyone, my name is Vikram Pratap Singh and welcome to HP Academy. और, अ, आप लोग आई होप कि पढ़ रहे होंगे। और, अ, अगर आप रेगुलर वीडियो चाहते हैं और आप, आप कोर्स भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारे एप्लीकेशन भी डाउनलोड कर लीजिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है। और साथ ही साथ आप यूट्यूब चैनल पे भी जाइए, यूट्यूब चैनल को भी आप शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, ठीक है, और एंजॉय करते रहिए। स्टार्ट करते हैं हम नया topic, that is condonation of delay. और इससे पहले की क्लासेस में हमने आपसे जनरल रूल डिस्कस किया जो कि सेक्शन 3 में था। हमने आपको बताया कि सूट कब से कब इंस्टीट्यूट माना जाएगा, किस दिन पे माना जाएगा सूट इंस्टीट्यूट किया गया। सेक्शन 4 उसके बाद एंड सेक्शन 14 के साथ रिलेशन के हमने आपसे डिस्कशन किया, जिसमें हमने बताया कि कब बोनाफाइडी होता है, कब वो लास्ट डेट पे क्लोजिंग होती है, तो उस सिचुएशन में क्या होगा जो हमने आपसे प्रॉपर तरीके से डिस्कस किया। और आज जो हमें स्टार्ट करना है वो है actually section 5, section 5 that is condonation of delay. नाम से ही आपको पता चल रहा होगा कि कॉन्डोन किया जाना किस चीज का, डिले का। कॉन्डोन किया जाना, कॉन्डोन का मतलब माफ कर दिया जाना, क्षमा कर दिया जाना, ठीक है, किस चीज का, डिले। इसका मतलब है, डिले का मतलब है कि एक सपोज एक सिचुएशन समझो आप कि किसी व्यक्ति का कोई दो पार्टी हैं ए और बी, और ये जो सूट है उसका जो उसने फाइल किया था सूट, वो एक्स पार्टे हो जाता है, सपोज एक्स पार्टे हो जाता है, उस पर एक्स पार्टे डिक्री आ जाती है। सूट एक्स पार्टे आ गया मतलब एक्स पार्टे डिक्री हो गई, क्योंकि डिफेंडेंट अपीयर नहीं हुआ था और डिफेंडेंट अपीयर नहीं हुआ तो कोर्ट ने एक्स पार्टे प्रोसीडिंग स्टार्ट करा दी और उसके बाद उसको at the end ex parte declare कर दिया गया, ठीक है। अब एक्स पार्टे के डिक्लेरेशन के बाद यहां से एक राइट ओरिजिनेट होता है, क्या कि विद इन थर्टी डेज, विद इन थर्टी डेज, ये सारी बातें हमने आपसे सिविल प्रोसीजर कोड में डिस्कस कर रखी हैं, तो आप उनको उसी से कोरिलेट कराना कि विद इन 30 डेज अब एक नया कॉज ऑफ एक्शन हो गया, उसको किस चीज के लिए सूट, किस चीज के लिए एप्लीकेशन लगाना होगा within 30 days, dismissal, uh, setting aside of ex parte decree, ex parte decree, ex parte decree को सेट असाइड करने के लिए विद इन 30 डेज उसको एप्लीकेशन लगाना होगा, क्लियर। लेकिन सपोज कोई व्यक्ति है फेल होता है विद इन 30 डेज, अब उसका क्लेम क्या होगा? उसका क्लेम सस्टेन नहीं करेगा क्योंकि law of limitation उसको, मैं टाइम ऑफ लिमिटेशन उसको बार कर रहा है। ये कहां दिया हुआ है? ऑर्डर 9 रूल 13 में। ठीक, चलो ऑर्डर डिसमिसल के लिए ऑर्डर 9 रूल 13, थर्टी डे, अ, 30 डेज का है, 30 दिन का है। अब उसके पास क्या-क्या ऑप्शन बचेंगे? अब उसके पास क्या ऑप्शन बचेंगे? अब उसके पास वो यहां एप्लीकेशन लगा सकता है किस चीज का? Condonation ऑफ डिले का, Condonation ऑफ डिले का। सेक्शन 5 का एप्लीकेशन वो कहां लगा सकता है? इस जगह पे। सेक्शन 5 का एप्लीकेशन वो इस जगह पे लगाएगा। ठीक, अब इस एप्लीकेशन को लगाने पे उसको कोर्ट में क्या-क्या चीजें प्रूव करनी होंगी, कोर्ट में उसको क्या बातें प्रूव करनी होंगी कि there was a sufficient cause, there was a sufficient cause किस चीज के लिए कि वो कोर्ट में अपीयर नहीं हो पाया उस डेट पे, उस फिक्स डेट पे, उस इस टाइम के बीच में कोर्ट में अपीयर नहीं हो पाया, तो उसके पास एक सफिशिएंट कॉज है। तो सफिशिएंसी ऑफ कॉज को किस तरीके से देखोगे कि कॉज इस नेचर का जो उसके कंट्रोल के बियॉन्ड हो, जो उसके कंट्रोल के बियॉन्ड हो, उसने जितने भी नेसेसरी स्टेप्स होने चाहिए थे, ड्यू डिलिजेंस को, ड्यू केयर को, ड्यू कॉजन को एक्सरसाइज करना चाहिए था, उसने एक्सरसाइज किया, बट स्टिल वो अप्लाई नहीं कर पाया इस 30 डेज में। तो क्या होगा? कोर्ट, कोर्ट, कोर्ट का क्या अप्रोच होगा इसमें? कोर्ट सबसे पहले इन फैक्ट्स को देखेगा। कोर्ट क्या देखेगा? इन फैक्ट्स को देखेगा। ये ऑब्जेक्टिविटी टेस्ट होती है हर केस में, ऑब्जेक्टिविटी, यहां ऑब्जेक्टिवली एग्जामिन किया जाता है, fact, fact to fact matter differ करता है कि, कि क्या, क्या सच में वो मैटर सफिशिएंट था, क्या वो मैटर सफिशिएंट था या ऐसा कोई कॉज था जिसको law Condonation के लिए कंसीडर कर सकता है। तो सपोज कुछ एग्जाम्पल्स हैं, सपोज वो आता है, वो कहता है कि वो, अ, वो अपनी इलनेस को शो करता है, बीमार था वो, कोर्ट हॉस्पिटलाइज था, हॉस्पिटल में जिस दिन से एडमिट हुआ था और जिस दिन पे वो डिस्चार्ज होता है उत-, उतने दिन का अगर वो लेटर, उस दिन का वो डिस्चार्ज लेटर ले आके कोर्ट में प्रोड्यूस कर दे, देन कोर्ट को लगे हाँ this was the sufficient cause to not to submit, uh, application within, within time.
Illness. Suppose he was imprisoned, कहीं वो जेल में बंद था, तो वो कैसे लाया जा सकता था? जेल में जब बंद है तो वो कैसे लाया जा सकता है? तो इम्प्रिजनमेंट भी एक कॉज होगा, ठीक है। नेक्स्ट, सपोज एडवो, सपोज कोई एक, एक सिचुएशन समझ लो आप, एक दूसरी सिचुएशन इसी में कनेक्ट करते हैं। सपोज वो कोर्ट में आता है, अपीयर होता है, कोर्ट में उसको कुछ नेसेसरी दस्तावेज, कुछ डॉक्यूमेंट्स लेके अपीयर होने थे, और वो डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो किसी एक्स वाई जेड कोर्ट में था, कोई, अ, एक्स वाई जेड किसी डिपार्टमेंट पे था, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, और वो इतना नेसेसरी डॉक्यूमेंट था जिसके बिना उसका क्लेम जो है वो सस्टेन ना करता, और इस डिपार्टमेंट में सपोज स्ट्राइक चल रही है, स्ट्राइक चल रही थी, स्ट्राइक यहां करीब 45 डेज से चल रही थी और उसको वो जो डॉक्यूमेंट मिलता है वो आपको, अ, फोर्टी सिक्स्थ डे पे मिलता है सपोज, तब तक उसका टाइम बार्ड हो चुका है। तो अब वो क्या करेगा, एक कॉन्डोनेशन की एप्लीकेशन लगाएगा कि नहीं लगाएगा? कोर्ट इसमें क्या कंसीडर करेगा कि क्या ये स्ट्राइक जो थी या यूजुअल कोर्स ऑफ मैनर में थी या नहीं, क्या ये सफिशिएंट है या नहीं, इन बातों को कोर्ट यहां ध्यान में रखेगा, देन कॉन्डोनेशन को अलाउ कर सकता है। क्लियर है? लेकिन एक सिचुएशन यहां समझनी है आपको, आपने inherent power of the court देखा होगा सिविल प्रोसीजर कोड में। Inherent power of the court जो कि सिविल प्रोसीजर कोड में दिया गया है 151 में, उसमें यह होता है कि अगर कोर्ट को लगता है कंप्लीट जस्टिस करने के लिए कि कॉन्डोनेशन ऑफ डिले अगर उसको अलाउ करना हो या कुछ टाइम को एक्सटेंड करना हो किसी रिगार्ड में, किसी सिचुएशन में, तो कोर्ट ग्रांट कर सकता है, कोर्ट उस टाइम को एक्सटेंड कर सकता है। लेकिन जब बात कॉन्डोनेशन ऑफ डिले की आती है तब क्या यहां इस जगह पे वो सेक्शन 5 में ना जाके क्या वो 151 में जा सकता है अपने उस राइट को एक्सरसाइज करवाने इनहेरेंट पावर के तौर पे?
तो ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है कि कोर्ट यहाँ अपने 151 के राइट को एक्सरसाइज नहीं करेगा जहाँ की उसके पास अल्टरनेटिव रेमेडी अवेलेबल है। तो जब अपील और एप्लीकेशन के रिगार्डिंग कोई भी एप्लीकेशन जिसको कि विद इन टाइम फाइल किया जाना चाहिए था वो फाइल नहीं किया गया, देन वो सेक्शन 5 में उसको प्रोटेक्शन दिया गया है। और जब सेक्शन 5 में एक्सप्रेस प्रोविजन बना दिए गए हैं देन इनहेरेंट पावर को एक्सरसाइज करने की जरूरत नहीं है, कोर्ट यहाँ अलाउ नहीं कर सकता। लेकिन हाँ, एक एक्सेप्शनल सिचुएशन है जहाँ की कोर्ट ग्रांट कर सकता है इस तरीके के सूट के रिगार्डिंग, लेकिन आपको वहाँ थोड़ा सा, अ, कहते नहीं कॉशियस होना पड़ेगा। आप मतलब एज ए जनरल रूल मत लीजिएगा, मैं उसको, अ, एक पैटर्न आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ। जैसे आपने सलेम एडवोकेट का केस देखा होगा, पढ़ा भी होगा, मैंने भी आपको डिस्कस किया होगा। Salem advocate bar association of Tamil Nadu versus union of India 2003, जहाँ उसमें कोर्ट ने अपहेल्ड किया है कि अगर 90 डेज के भीतर रिटन स्टेटमेंट नहीं ला दिया गया, मैक्सिमम 90 डेज का पीरियड, पहले 30 देन फिर 60, नहीं लाया गया, देन उसके बाद भी कोर्ट टाइम एक्सटेंड कर सकती है एंड्स ऑफ जस्टिस को प्रोटेक्ट करने के लिए। वो काइंड ऑफ इनहेरेंट पावर का ही एक्सरसाइज किया जाना है वहाँ, क्योंकि कोड कहता क्या है कि जहाँ express provision of the code available है वहाँ हमें इनहेरेंट इनहेरेंट में जाने की जरूरत नहीं है, 151 में जाने की जरूरत नहीं है। तो express provision of the code क्या कह रहे हैं कि 90 डेज तक मैक्सिमम एक्सटेंड किया जा सकता है रिटर्न स्टेटमेंट के एप्लीकेशन की, अ, एक्सेप्टेबिलिटी को। लेकिन बियॉन्ड अगर जाना हो, 90 डेज से बियॉन्ड जाना हो, तो गाइडलाइंस में <coughs> सॉरी, तो गाइडलाइंस में भी कोर्ट ने भी कहा कि 90 डेज से बियॉन्ड भी कोर्ट अलाउ कर सकता है इंटरेस्ट ऑफ जस्टिस को देखते हुए। तो रिटन स्टेट रिटन स्टेटमेंट फाइल किया जाना ये एक तरह का क्या है, किस नेचर का है, सूट के ही नेचर का है, सूट के नेचर का है और एक्सटेंड किया जा रहा है, तो वहाँ कोर्ट 151 में एक्सटेंड तो कर सकती है। 151 में कोर्ट वहाँ एक्सटेंड कर सकती है क्योंकि सूट्स के केसेस में, सूट्स में जो सूट्स की सिचुएशन है वो सेक्शन 5 में कवर नहीं होते हैं। यहाँ केवल अपील और एप्लीकेशंस, अपील एंड एप्लीकेशंस, Applications otherwise than execution under order 21, ठीक है, अपील और एप्लीकेशंस के केसेस में होते हैं। अच्छा, लेकिन आपको अब खुद से ही समझ में आ रहा होगा कि जो सूट है, अपील और एप्लीकेशन और सूट, इन तीनों में क्यों डिफरेंशिएट किया गया, ऐसा, ऐसा स्पेशल क्लॉज क्यों दोनों के लिए बनाया गया, इनके लिए क्यों नहीं बनाया? क्योंकि आपको पता है कि सूट फाइल करने के लिए जो पीरियड ऑफ लिमिटेशन है वो बहुत कंपैरेटिवली ज्यादा होते हैं। अपील को देखो, अपील कहीं 30 डेज में अपील फाइल की जाती है, कभी 90 डेज में अपील फाइल की जाती है, दैट्स इट, इससे ज्यादा का टाइम नहीं है, बहुत कम स्पैन ऑफ टाइम है। दूसरा, एप्लीकेशन की भी जहां सिचुएशन है वहां भी सेम, सेम सिनेरियो बनता है। एप्लीकेशन में भी कहीं 30 डेज में एप्लीकेशन लगाना, कभी 7 डेज में लगाना, कभी 25 डेज में लगाना, एज इन कम है, मतलब जो, अ, प्रोपोर्शन है वो कम है। तो इसीलिए कोर्ट ने इस चीज को, इस कोड ने, इस एक्ट ने इस चीज को स्पेसिफाई कर दिया कि सूट की सिचुएशन में कॉन्डोनेशन ऑफ डिले अलाउ नहीं किया जाता, लेकिन अपील और एप्लीकेशन में इसलिए किया जाता है क्योंकि ये शॉर्टेड पीरियड ऑफ टाइम इनके लिए पहले से ही एक्सप्रेसली मेंशन किए गए हैं। क्लियर है? क्योंकि अगर मिनिमम भी देखा जाए तो मिनिमम तो बहुत कम होता है ना, तो कभी ना कभी चांस तो दिया जाना चाहिए, कभी उस स्कोप को भी समझा जाना चाहिए जो कि एक सफिशिएंट, सफिशिएंट रीजन उसके पास अवेलेबल था। क्योंकि जब प्रिजम्पशन आता है ना, law किसी व्यक्ति को जब प्रिज्यूम करती है कि इसके कैरेक्टर को, उसके नेचर को, उसकी एक्टिविटीज को जब प्रिज्यूम करके चलती है, तो law कभी उसको परफेक्ट मैन की तरह प्रिज्यूम नहीं करती है कि वो परफेक्शनिस्ट है, मिस्टर परफेक्शनिस्ट है, ऐसा, ऐसा कुछ नहीं प्रिज्यूम करती है। law को कंसीडर करना चाहिए और करती भी है law कि क्या, कि वो एक ऑर्डिनरी प्रूडेंस का आदमी है, परफेक्शनिस्ट नहीं। परफेक्शन कोई भी क्राइटेरिया नहीं है यहां। तो इसीलिए यहां कहते हैं कि अगर कोई भी अलर्टनेस की जरूरत है और उस व्यक्ति ने ड्यू डिलिजेंस को एक्सरसाइज किया है और ड्यू डिलिजेंस के एक्सरसाइज करने के बावजूद भी वो कोर्ट में अपीयर नहीं हो पाता है, देन उसको अलाउ किया जाना चाहिए। अब मैं आपको प्रोविजंस पे ले चलता हूं। सेक्शन 5 कहता है extension of prescribe period in certain cases. Extension of prescribe period in certain cases.
चलो आपका देखो, सपोज एक एप्लीकेशन लगाना है, इसको एप्लीकेशन का मैक्सिमम पीरियड कितना दिया हुआ, 30 डेज। ए को लगाना है आज के दिन से, कॉज ऑफ एक्शन के दिन से, 30 plus 1 days, 30 plus 1 days application उसने लगाना था। अब वो अपीयर नहीं हो पाता है, सपोज वो अपीयर नहीं हो पाता है, तो ये क्या कहना चाह रहा है कि कोर्ट कि अगर वो इस दिन अपीयर हुआ है इस दिन, तो अगर इसके बीच में उसने उस सफिशिएंसी ऑफ कॉज को, सफिशिएंसी ऑफ कॉज को इसने अगर शो कर दिया, देन ये जो पीरियड है आपका 30 डेज से बढ़ के ये अब के कितना, सपोज 15 डेज ये रह गया, ये अब कितना हो गया 46 डेज। 1 डे ये, 15 डेज ये, 30 डेज ये, ये 46 डेज हो गए। क्लियर? तो यही यहां कहना चाह रहे कि extension of prescribe period, limitation period की बात नहीं कर रहा, एक्सटेंशन ऑफ प्रेस्क्राइब पीरियड। क्यों? क्योंकि ये एक एक्सेप्शन है, एक्सेप्शन के तौर पे इसको कोड इस एक्ट में रखा गया है। एक्सेप्शन में क्या होता है, टाइम स्टार्ट नहीं होता है रन करना, बट एक्सटेंड हो जाता है। टाइम स्टार्ट नहीं होता, मतलब कैलकुलेशन अगर देखोगे आप तो यहां, यहां ये एंड हो रहा है ना इस जगह पे, फिर यहां से बढ़ा दिया जाता है, यहां से बढ़ा दिया जाता है, क्योंकि अभी तक बीच में कहीं भी एप्लीकेशन नहीं लगाया गया था। एक्सक्लूजन वाली सिचुएशन दूसरी है, जहां के बीच में कहीं एप्लीकेशन लगाना था उसको इतने दिन का एक्सक्लूजन मिल गया उसके बीच में। तो आपको ये समझ में आ गया होगा। तो इसमें जैसे समझ में आ गया होगा आपको, जैसे अगर वॉच आप देखो तो एक है कि अगर सपोज कि 2 बजे ऐसे देख लो, वॉच बनाता हूं मैं, सपोज एक वॉच आपकी रन कर रही है, ठीक है, आपकी वॉच ये 3 ओ क्लॉक पे है, ये 12 पे है। अगर सपोज 3 से 4 के बीच में कोई ऐसी प्रॉब्लम आ जाए तो वॉच को रोकना पड़ता है ना, स्टॉप्ड। दूसरा कि 3 से 4 के बीच में कोई भी प्रॉब्लम ना आए 12 तक, यहां तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई, बट स्टिल इसको बढ़ा दिया जाए, ये मान लिया जाए कि ये 1 बजे तक का टाइम, तो 1 घंटे का जो एक्सटेंशन है ना, ये, ये वाला टाइम, ये आता है एक्सेप्शन में। और ये जो 1 घंटे का ये है ना, ये ब्रेकेज दौरान में उसके, ये आता है आपका एक्सक्लूजन में। वो पहले भी डिस्कस किया हूं मैं शायद इसको, एक्सक्लूजन्स में आते हैं। तो यही मेरा कहना है यहां कि ये 46 डेज जो हैं वो कैलकुलेट किए जाएंगे और कोर्ट इसको ग्रांट कर सकता है।
लेकिन अच्छा, एक आप सिचुएशन, मैं इसको प्रोविजन पढ़ता हूं फिर उसके बाद सिचुएशन डिस्कस करते हैं। कह रहा है एनी अपील और an application other than application under any provision of order 21 of the code. यहां देखो ऑर्डर 21 को क्यों एग्जेम्प्ट किया गया? आपको पता है कि एग्जीक्यूशन के लिए जो एप्लीकेशन लगाना होता है उसका 12 इयर्स का टाइम दे रखा है, तो अपने आप में ही वो बहुत ज्यादा टाइम है, तो कोर्ट ने इसको भी एक्सक्लूड ही कर दिया और कोई बेसिक रीजन नहीं है इसके पीछे कि एक्सक्लूज इसको क्यों लगाया, एज इन एग्जीक्यूशन को क्यों लगा दिया, हटा दिया इसमें से। कहता may be admitted after the prescribe period. अब देखो यहां क्या कह रहा है कि ये एक तरह की डिस्क्रिशनरी रिलीफ है। May be admitted, may be admitted का मतलब को एक यहां डिस्क्रिशन है एक्चुअली। देखो बताता हूं क्या है ये जो कॉन्डोनेशन ऑफ डिले की जो रिलीफ है ना, ये डिस्क्रिशनरी रिलीफ है, डिस्क्रिशनरी रिलीफ है। डिस्क्रिशनरी रिलीफ का क्या मतलब होता है? जहां कोर्ट एग्जामिनेशन के बाद, एग्जामिनेशंस के बाद कोर्ट ग्रांट कर सकता है रिलीफ या मना कर सकता है। मतलब पार्टी यहां as a matter of right claim नहीं कर सकती है। क्लियर? तो पार्टीज यहां मैटर ऑफ राइट नहीं क्लेम कर सकती हैं, but what would be the nature of examination, nature of examination, nature of examination. यहां केस का नाम मैं आपको बताता हूं। तो केस जो है वो collector land acquisition Anantnag and others versus mister miss Katiji and others 1987 supreme court, जिसमें कि एक्चुअली डिस्क्रिशन को बताया गया कि किस तरह के कोर्ट को किस डिस्क्रिशन को किस नेचर uh, मतलब उसके उस डिस्क्रिशनरी पावर को एक्सरसाइज करने का नेचर क्या होगा। यहां उसने कहा, इस कोर्ट में इंटरप्रेट किया गया कि कोर्ट के पास डबल डिस्क्रिशन होगा, कोर्ट के पास डबल डिस्क्रिशन होगा, एक डिस्क्रिशन वो और दूसरा पहला डिस्क्रिशन होगा जो कोर्ट सफिशिएंसी ऑफ कॉज को एग्जामिन करेगी, कॉज को, कि whether the cause was sufficient और नॉट। एक दूसरा कि ऑल्दो कि कोर्ट ने एविडेंसेस या फैक्ट्स को एनालिसिस करते हुए कोर्ट को ये लगा कि कॉज तो सफिशिएंट है, बट स्टिल कोर्ट यहाँ बाउंड नहीं है इस चीज को देने के लिए, ग्रांट करने के लिए कॉन्डोनेशन ऑफ डिले। रादर उसके पास वो balance of interest between the parties को भी एनालिसिस करेगा कि जहाँ कि अगर वो इस चीज को समझ पाए कि अगर इस सिचुएशन में किसी व्यक्ति को अलाउ कर दिया गया कॉन्डोनेशन ऑफ डिले के एप्लीकेशन के लिए, तो क्या डिफेंडेंट को लॉस होगा, क्या उसको डिफेंडेंट इरिपेरेबल लॉस झेलेगा या कुछ इस तरीके से उसको प्रॉब्लम होगी। तो वहाँ कोर्ट दोनों के बेनिफिट्स को भी एनालिसिस करता है और उसके बाद उनके प्रोपोर्शन को देखेगा। अगर लॉस ज्यादा नहीं है, देखो लॉस जो है वो बहुत ग्रेव नहीं है, देन उस कंडीशन में कोर्ट इन दोनों बातों को ध्यान में रखते हुए कोर्ट यहाँ कॉन्डोनेशन ऑफ डिले को अलाउ कर देगा। तब कोर्ट यहाँ कॉन्डोनेशन ऑफ डिले को अलाउ कर देगा, उससे पहले नहीं अलाउ करेगा। तो डबल डिस्क्रिशन यहाँ है। लेकिन जब क्वेश्चन ये उठता है कि ये बर्डन किसके ऊपर लाई करेगा, ये बर्डन ये प्रूव क-, कौन करेगा कि, कि सफिशिएंट रीजन था, तो बर्डन ऑफ प्रूफ हमेशा ये लाई करेगा एप्लीकेंट के ऊपर, एप्लीकेंट के ऊपर, वो एप्लीकेंट जो कि कहना चाह रहा है, जो कि सीक कर रहा है कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का, तो बर्डन ऑफ प्रूफ ये लाई करेगा। अब देखो एक सिचुएशन और, तो क्या कोर्ट जब अपना एक डिस्क्रिशन एक्सरसाइज कर रहा है तो क्या कोर्ट बहुत हाइपर टेक्निकल होगा या लिबरल अप्रोच के साथ वर्क करेगा, ये भी तो देखना है। क्योंकि देखो इस प्रोविजन का जो लार्जर एक जो थीम है वो थीम यह है कि किसी व्यक्ति को केवल प्रोसीजरल टेक्निकलिटीज के आधार पे या किसी व्यक्ति को केवल इस आधार पे कि जो सिचुएशन थी उसके बियॉन्ड द कंट्रोल थी, उसके पहुँच से ज्यादा थी, केवल इस आधार पे उसके राइट टू रेमेडी को टेक अवे करने नहीं दिया जाएगा किसी को। तो कोर्ट यहाँ अगर स्ट्रिक्ट अप्रोच के साथ चलेगा तो कोर्ट उसके इस कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का जो लार्जर पर्पस है उसको फुलफिल नहीं करने देगा, मतलब एक तरह से रिस्ट्रिक्शंस होंगे उस पे। तो अगर कोई भी प्रोविजन बनाया गया है तो उस प्रोविजन के नेचर को देखते हुए उसके सीक्वेंस को एनालिसिस करते हुए कोर्ट का अप्रोच एंड कोर्ट का इंटरप्रिटेशन भी उसी के थीम के अकॉर्डिंग काम करता है। तो जो पर्पस है इसके पीछे, उस पर्पस को यहाँ फुलफिल किया जाना चाहिए। सो कोर्ट जो है हाइपर टेक्निकल नहीं होगा, रादर लिबरल अप्रोच के साथ देखेगा उसको, एविडेंसेस को एनालिसिस करेगा तो वो भी लिबरली एनालिसिस करेगा, और साथ ही साथ लिबरल एनालिसिस के साथ एक चीज जो और आती है वो कि यहाँ कोर्ट हमेशा और हमेशा जस्टिस ओरिएंटेड अप्रोच के साथ काम करेगा। अगर ये बातें दोनों प्रूव हो गईं, दोनों उसके मन में सेटिस्फाई हो गया, देन कोर्ट कहीं ना कहीं उसके पास ऊपर ऑब्लिगेशन हो जाता है कि वो कॉन्डोनेशन ऑफ डिले को ग्रांट ही कर दे। तो इस केस में एनालिसिस को बताया गया, इस केस में इस इंटरप्रिटेशन के जो कोर्ट के पावर हैं इनको बताया गया, इन, इनसे डिस्कशन किया गया। लेकिन एक क्वेश्चन और यही बनता है कि अगर सपोज कि इस दिन पे इसको सूट फाइल करना, इस दिन पे उसको एप्लीकेशन लगाना था और यहाँ तक उसने एप्लीकेशन नहीं लगाया, तो उसको क्या इस 30 दिन का ये पूरा टाइम जो है वो हर दिन का डिले उसको बताना पड़ेगा? क्या प्रत्येक मिनट की डिटेल उसको देनी पड़ेगी क्यों डिटेल हुआ, क्यों डिले हुआ? ये पहले की सिचुएशन दूसरी थी। कोर्ट ने लास्ट में कहा, कहा कि ये जो लास्ट डे है ना, केवल इस दिन का, केवल लास्ट डे की डिले को ही कोर्ट ध्यान में रखेगी, उससे पहले वो व्यक्ति जो है उसको फोर्स नहीं किया जा सकता कि वो एप्लीकेशन कभी भी लगाए। उसकी मर्जी है, 30 दिन का उसके पास राइट है, वो अपनी फीजिबिलिटी के अकॉर्डिंग लगाएगा, लेकिन केवल इस आधार पे कोर्ट मना नहीं कर सकता। इसलिए कहा गया कि ये जो लास्ट डे की डिले है ना, लास्ट डे, लास्ट मिनट की, लास्ट डे की डिले को ही उसको एग्जामिन कर, वो देना पड़ेगा, डिटेल उसका देना पड़ेगा। और ये जो केस है लास्ट डे की डिले का, ये है Ramlal versus Rewa coalfield limited 1962। दूसरा केस यहां लिख देते हैं, पहला हो गया एंड दूसरा Ramlal versus Rewa, Rewa coalfield limited 1962 supreme court.
डिले जो होगी वो लास्ट डे की डिले होगी, लास्ट डे एक्सप्लेनेशन जो चाहिए कोर्ट को वो लास्ट डे की डिले का एक्सप्लेनेशन चाहिए। Ramlal versus Rewa Coalfield Limited 1962 Supreme Court. ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब इसके बाद सपोज एक केस और आया था, मतलब केस क्या उसके कुछ फैक्ट्स हैं उनको मैं आपसे सोच रहा था डिस्कस करने को कि सपोज कि एक, एक इसको यहाँ एप्लीकेशन फाइल करना था, ये अपने एडवोकेट भाई साहब के पास जाता है और वो कहते हैं कि नहीं आ, मैं तो कहीं दूसरे कोर्ट में बिजी हूँ, और उसका सूट नहीं फाइल किया जा किया जा सका क्योंकि कोर्ट एडवोकेट साहब कहीं व्यस्त थे। तो क्या यहाँ कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का ये आधार बनता है या नहीं बनता? ऑब्वियसली नहीं बनेगा, क्योंकि एक तो कैलस एटीट्यूड है, दूसरा अगर वो व्यक्ति, अब देखो यहां से ऑब्जेक्टिविटी होती है हमेशा, हर फैक्ट में ऑब्जेक्टिविटी होती है। अगर सपोज वो कोर्ट में आता है और कोर्ट में अपीयर होने के बाद कहता है कि जो उसका एडवोकेट है वो किसी दूसरी कोर्ट में व्यस्त है और उसके पास इतने सफिशिएंट, कहते नहीं, सफिशिएंट रीजन नहीं है, एक सफिशिएंट सोर्स नहीं है, रिसोर्सेज नहीं है जिससे कि वो नए एडवोकेट को हायर कर सके, और ये बात अगर कोर्ट में सेटिस्फाई करता है कोर्ट को, देन कोर्ट कॉन्डोनेशन यहां डिले अलाउ कर सकता है। दूसरा, सपोज एडवोकेट वाज नेग्लिजेंट, उसने तो कहा कि हाँ आप एप्लीकेशन लगा देना, वो अपीयर नहीं होता है, <clears throat> एडवोकेट साहब भूल जाते हैं, तो जनरली कोर्ट अलाउ नहीं करता, लेकिन अगर एक्सेप्शनल सिचुएशन अगर दिख जाए कि हाँ सच में नेग्लिजेंट है, तो उस कंडीशन में कोर्ट ग्रांट कर सकता है कि कॉन्डोनेशन ऑफ डिले अलाउ किया जा सकता है। कोई व्यक्ति है, सपोज कोर्ट रन तो कर रहा है लेकिन रजिस्ट्री बंद है, कोर्ट रन कर रहा है, रजिस्ट्री बंद है, उसी फेथ में हो जाता है, और जैसे कोविड की सिचुएशन, ऐसे समझ लो कोविड की सिचुएशन है, अब कोई व्यक्ति है जिसको कि सूट फाइल करना है दिल्ली में तीस हजारी में, वो रहने वाला है कहीं नोएडा का या फरीदाबाद का, और क्योंकि बॉर्डर सील है, दिल्ली में होता तो दिल्ली, दिल्ली में जाके वो काउंटर जो है फाइलिंग काउंटर वहां पहुंच जाता और एप्लीकेशन लगा भी सकता था। लेकिन अगर नो, नोएडा में ये, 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 ये जो पीरियड, ये जो, ये जो टाइम पीरियड है, ये जो बाउंड्रीज हैं वो सील्ड हैं, तो कोई व्यक्ति उसके पास सफिशिएंट कारण है कि ना पहुंच पाए वो कोर्ट में, तो कोर्ट को भी उसी तरीके से डील करना पड़ेगा। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के भी डिसीजंस आ गए अभी तो कोविड पे कॉन्डोनेशन के रिगार्डिंग, ठीक है। तो ये रहा आपका कॉन्डोनेशन ऑफ डिले, और इसमें और एज सच कुछ है नहीं।
कभी-कभी एक आगे इसमें एक्सप्लेनेशन है, उसको भी आप देख लेना, जहां की कहता है कि हाई कोर्ट के सपोज कोई भी कोर्ट का हाई कोर्ट में उसको मिसलीड किया गया, उसके जजमेंट से मिसलीड किया गया, कोई डिस्क्रिपेंसी है उनके ऑर्डर्स में, जहां की इस दिन अपीयर होना है, इस दिन अपीयर होना है, तो जहां ये अपरेंट कॉज होंगे तो उसमें कहते नहीं कि actus curia neminem gravabit, act of the court shall not harm to any individual. तो यही यहां भी सिचुएशन है कि act of the court shall not allow to harm any individual. ठीक, तो अगर कोर्ट के डिफॉल्ट पे कोई व्यक्ति अपीयर नहीं हो पाता है कोर्ट में, तो उस सिचुएशन में उसको एग्जम्पशन मिलना चाहिए और कॉन्डोनेशन का भी उसको एग्जम्पशन मिलेगा, अलाउ किया जाएगा उसको बेनिफिट। तो अगर आपसे ये मेंस में क्वेश्चन पूछता है, प्री में, प्री में भी ये पूछता है कि आपसे क्या अप, सूट पे अप्लाई होता है या नहीं, बहुत बार पूछेगा आपसे सूट पे अप्लाई होता है या नहीं होता, आपसे छोटे-छोटे कॉज बता देगा कि ये इसके लिए सफिशिएंट कॉज है या नहीं है, तो उनको आपको फैक्ट एंड सर्कमस्टांसेस के अकॉर्डिंग आपको उनको डील करना है। अगर लेकिन प्री में, अगर मेंस में एक डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ ले कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का, तो आपको सबसे पहले सेक्शन 5 बताना है, प्रोविजंस बताने हैं, प्रोविजंस के साथ साथ आपके उसके ऑब्जेक्ट को बताना है कि क्या पर्पस है, कि कोई भी प्रोसीजरल टेक्निकलिटी या ऐसे, और कोई ऐसा, ऐसा कहते हैं कि लेक्स नॉन कोजिट इम्पॉसिबिलिया, law can not make, make perform the things which is impossible in nature. तो law ये, ये इस, इस थीम पे भी अवेलेबल ही है, तो आप इसको ये भी, ये भी लिखोगे कि कोई भी जो सिचुएशन थी वो इतनी इम्पॉसिबल थी जिससे कि वो पार्टी अपीयर नहीं हो पाया कोर्ट में, और अपीयर नहीं हो पाया तो उसको बेनिफिट मिलना चाहिए, क्योंकि वो उसका खुद का डिफॉल्ट नहीं था, रादर वो डिफॉल्ट बाय सिचुएशन था। दूसरा, अगर सपोज कोर्ट का कोई डिफॉल्ट है तो एक्टस क्यूरिया नेमिनम ग्रेवाबिट वाली भी सिचुएशन देख लेना कि अगर कोर्ट के डिफॉल्ट है तो उसका खामियाजा जो है वो दूसरी पार्टी ना भुगते, ये वाली भी सिचुएशन उसमें मेंशन कर सकते हो। देन आपको बताना है कि कोर्ट के पास यहाँ डबल डिस्क्रिशन है, एक डिस्क्रिशन में वो सफिशिएंसी ऑफ कॉज को देखता है, दूसरे में दूसरी पार्टी के इंटरेस्ट को देखता है, और दोनों को एग्जामिन करने के बाद कोर्ट कॉन्डोनेशन ऑफ डिले को अलाउ कर सकता है। जहां डिस्क्रिशन की बात आएगी वहां डिस्क्रिशन उसका कैसा होगा, लिबरल अप्रोच का डिस्क्रिशन होगा, कोर्ट उसको लिबरली ट्रीट करेगा, बहुत हाइपर टेक्निकली ट्रीट नहीं करेगा। फिर उसके बाद आपके एक दो केसेस लिख देना, रामलाल के ये केस लिख देना, ये इंपॉर्टेंट केसेस हैं, ये आ, आपके आ, उस आंसर को और भी इंप्रोवाइज कर देंगे, बस इसके अलावा तो आपको कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। ठीक है, मेन प्रोविजन आप लिख ही चुके हैं। तो मेन थीम है कि सफिशिएंसी ऑफ कॉज को ही आपको एनालिसिस करनी है। ठीक है, तो आप देखते रहो, एंजॉय करते रहो, good luck, all the best.